Hi and hello to everyone. तो चलो आज हम बनाते हैं डबल ब्रेड चीज़ पिज़्ज़ा। तो जैसे कि अब बनने वाला है, तो ये आएंगे हमारे कुछ इंग्रेडिएंट्स जो हम यूज़ करने वाले हैं अपने डबल ब्रेड चीज़ पिज़्ज़ा में। तो ये थे हमारे ब्राउन ब्रेड, आप चाहो तो वाइट ब्रेड भी यूज़ कर सकते हो। ये है पास्ता मिक्स और ये है ऑरिगेनो चिली फ्लेक्स और ये है चिंग्स की शेज़वान चटनी, काफ़ी मज़ेदार हॉट एंड स्पाइसी वाली। फिर ये है cheese slice, Amul butter and cheese, और ये है कुछ वेजीज। आप चाहो तो यहाँ पे और भी कुछ ऐड कर सकते हो, जैसे कि कॉर्न। अब ये आ गया हमारा ब्राउन ब्रेड। आप चाहो तो इसके साइड्स कट भी कर सकते हो और फिर ऐसे भी रख सकते हो, आपकी चॉइस है। उसके बाद अब मैं इस पर बस ये चीज़ स्लाइस लगा रही हूँ। उसके बाद ये आ गया हमारा कुछ प्रोसेस चीज़। आप चाहो तो यहाँ पे मोज़रेला भी यूज़ कर सकते हो, बट मैंने यही ऐड किया। फिर ये आ गया थोड़ा चिली फ्लेक्स, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो अगर आपको बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं पसंद है। तो अब ये चिपक गया, मतलब एक लेयर और ब्रेड आ गया। उसके बाद अब इसमें आ रहा है ये हमारा शेज़वान चटनी। आप चाहो तो यहाँ पे टोमेटो सॉस भी और फिर मतलब वो पिज़्ज़ा पास्ता सॉस भी यूज़ कर सकते हो, बट मैंने शेज़वान ही लगाया। तो ठीक है, अब मैं इसे अच्छे से लगा दूँगी। और अगर आपको इतना तीखा नहीं खाना है तो आप प्लीज़ पास्ता सॉस लगाना, मतलब पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लगाना, और फिर tomato sauce with chilli flakes भी थोड़ा तो चल जाएगा। फिर ये आ गया हमारा चीज़, ये हमारा प्रोसेस चीज़ है, बट आप यहाँ पे चाहो तो मोज़रेला भी यूज़ कर सकते हो, कुछ भी। फिर ये हम कुछ टॉपिंग्स डालेंगे, आप भी ऐसे ही करना, मतलब आप जैसे चाहो वैसे डाल सकते हो। ये अनियंस हैं, मतलब अब मुझे तो थोड़ा पता नहीं कि कैसे डालूँ, बट ठीक है, अब जैसे मेरा मन हो रहा है वैसे मैंने <laughs> डाल दिया। कैप्सिकम है, फिर आएगा टमाटो, टमाटो डाल देना। उसके बाद कॉर्न भी ऐड कर सकते हो। फिर ये आ गया हमारा थोड़ा और चीज़, फिर चिली फ्लेक्स हैं। तो आप एक बात बताओ, तो आपको क्या लगता है ये जो प्रोसेस चीज़ है क्या वो पैन में अच्छे से मेल्ट होती है? पता नहीं क्यों मेरे साथ ऐसा नहीं होता, मेरी वाली चीज़ मेल्ट ही नहीं होती है। तो अब देखो मैंने यहाँ बातों बातों में भूल गया, यहाँ पे अब पास्ता मिक्स और फिर ये ऑरिगेनो भी ऐड करना है इसके ऊपर, जब मैं डाल चुकी हूँ। उसके बाद अब मैं इसे पैन में रखने वाली हूँ, मज़ेदार गर्मा गर्म। तो अब ये गया इसमें थोड़ा बटर, तो थोड़ा मेल्ट होगा। अब ये मेल्ट हो गया, अब मैं इस पर अच्छे से इसे स्प्रेड कर दूँगी। अब मैं इसमें रखने वाली हूँ अपना वो डबल चीज़ ब्रेड पिज़्ज़ा। तो ठीक है, चलो हम इसमें रखते हैं। यहाँ पे बताया मुझे इसे ना रखने में काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा था, मुझे लगा ना कहीं ये मेरा उंगली चिपक ना जाए इसमें, बट ठीक है, ये खुद से ही गिर गया सडनली। तो अब मैं इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे 5 मिनट तक ढक करके मेल्ट होने दूँगी इसके चीज़ को, ये अच्छे से मेल्ट हो जाए। देखो इसका जो वो एक पोर होता है ना, उसे मैंने अच्छे से एल्यूमिनियम फॉइल से ढक दिया था, ढक नहीं था मतलब उसमें ऐसा फिट कर दिया था कुछ। यहाँ पे चीज़ देखो हल्का सा मेल्ट हो गया, बट मुझे पता नहीं मेरा ये प्रोसेस चीज़ अच्छे से मेल्ट क्यों नहीं होता।
बट जो भी था इतना ही अच्छे से मेल्ट हुआ था और ये अच्छा लग रहा था खाने में, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी था। मतलब बिल्कुल पिज़्ज़ा वाली टेस्ट आ रही थी मुझे तो इससे। इसका क्रंच वो तो और भी क्रिस्पी, मतलब ये काफ़ी क्रिस्पी हुआ था काफ़ी ज़्यादा। और ये काफ़ी हॉट एंड स्पाइसी था जैसा कि मैंने पहले बोला था, क्योंकि मैंने इसमें काफ़ी ज़्यादा सेज़वान लगाया था और चिली फ्लेक्स भी था। आप प्लीज़ ये ज़रूर ट्राई करना, ये काफ़ी ज़्यादा चीज़ी थी, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार थी।